प्रेमानंद मौन रब से बढ़कर और है कार प्रेमानंद मौन प्रेमानंद मौन इश्वर ही है और है कार सभी को शुभेच्छा, हैपी थाट्स, तेज ग्यान फाउंडेशन त्वारा आयोजित, ध्यान प्रार्थना पीज भूने के लिए, आप सब का स्वागत करते हैं, रोज हम सब मिलकर प्रार्थना करते हैं, ताकि हम खुद भी स्वस्थ रह पाएं, और जो बीमार हैं, उन्हें भी हम अपनी प्रार्थना का बल पहुँचा पाएं, तो आईए, ग्रहनशील रहते हैं, और इस प्रार्थना का लाभ लेते हैं। सबी आँखें बंद करें जब कभी भी ज़रूरत महसूस हो तो कुछ शुम विचारों को चुनकर दोहराना चाहिए जैसे कि मैं अपने नकारात्मिक विचारों से मक्त होकर शांत हो गया हूँ शांत हो रहा हूँ यह हो रहा है मैं जीवन में विश्वास रखता हूँ मैं जीवन में विश्वास रखता हूँ इसलिए मैं सदास रक्षित और आनन्दित हूँ मैं शांत हूँ महत्व पूर्ण हूँ जैसे सभी अपना अपना महत्व रखते हैं मैं भी महत्व पूर्ण हूँ संपूर्ण हूँ मैं खुद को प्यार सुईकार और माफ करता हूँ मैं खुद को प्यार सुईकार और माफ मैं खुद को प्यार सुईकार और शमा करता हूँ मुझे ताज़गी महसूस हो रही है मुझे प्रेम पुर्वक अपने शरीर दिमाग तथा सभी अंगों की देखवाल करना पसंद है मुझे ताज़गी महसूस हो रही है मैं जीवन के आनन्द को खुल कर अभिव्यक कर रहा हूँ मुझे विश्वास है कि मेरे जीवन में हमेशा सही काम समय पर हो रहे हैं मैं जीवन में हमेशा सही काम समय पर होते हैं मैं चैतन्य हूँ मैं मजी से खुशी से जीवन के हर अनुभव के साथ बहे रहा हूँ किहान की धारा में ग्यान गंगा में सब ठीक ठाक पहले से बहतर हो चला है मैं खुशी खुशी अपने अतीत को भूत काल को मुक्त करता हूँ और अब मैं वर्तमान में चैन से हूँ खुश हूँ आजाद हूँ प्रसंता से भरे हुए विचार खुशी से भरे हुए विचार मेरे भीतर संपूर्ण स्वास्त का निर्मान कर रहे हैं प्रसंता खुशी आश्चरिय सरहना प्रेम आनंद मौन इन सभी से भरे हुए विचार मेरे भीतर संपूर्ण स्वास्त का निर्मान कर रहे हैं सेहत का निर्मान कर रहे हैं मैं साक्षी हूँ मैं जान रहा हूँ जब आप भीमार हैं तब इस विचार से शुरुआत करें कि मेरे विचार इश्वर के विचारों से अलग हो गए होंगे जिस वज़े से मैं यह बीमारी भोग रहा हूँ वरना तुमें बिल्कुल स्वस्त होता अब मैं केवल इश्वर य विचारों को ही अपने शरीर वर मन से गुजरने दूगा यह आपकी दवा है यह आपका दवा है अब मैं केवल इश्वर य विचारों को ही अपने शरीर मन से गुजरने दूगा यह वाक्य सत्य का विचार है सत्य में शक्ती है सत्य में अरजा है सत्य दोहराते ही इसकी स्वास्त अरजा आप में प्रभाहित होने लगती है स्वास्थ अर्जा आपका सत्य ही आपको नरोगी बना सकता है सत्य से अंजान रहे कर हम आज तक कई तकलिफें, रोग, परेशानियां भोग चुके हैं इसलिए आज से ही यह प्रण करें, कि अब मैं महाशक्ती के संपर्क में रहने के लिए अपने विचारों को सत्य की दिशा दूँगा अपने विचारों को सत्य की दिशा दूँगी यह समश पाकर, खुद से कहें इश्वर, सही और सत्यावी विचारों को मुझे माध्यम बनाकर सोच रहा है जो तुरंत विचार, नियम, अनुसार, फल देंगे इस सोच की वज़े से विचार, नियम, अनुसार, मुझे फल देंगे इस तरह प्रातना करने के बाद, आप अपने रोज के कामों में लग जाएं और बाकी सब विचार, नियम पर छोड़ दें ताके वह बिनाट के काम कर सके जब भी अपनी बिमारी को देख कोई शंका आपके मन में पैदा हो तो यह दोराएं मैं अब खुश हूँ निश्चिंद हूँ क्योंके अब यह समस्या अब यह रोग अब यह तकलीफ इश्वर के हाथों में है यानि बेस्ट हाथों में है दुनिया के बेस्ट बहतरीन हाथों में है मैं खुश और निश्चिंद हूँ क्योंकि अब यह इश्वर इसकी देख रेक स्वें कर रहे हैं आत्म सुझाओ विचार नियम अनुसार सोचे गए विचार या आपके दिल को चू लेने वाले वाक्य दोहरा कर आप स्वास्त का चमतकार देख सकते हैं आपके दिल को चू लेने वाले वाक्य जैसे स्वास्त मेरा जनम सिद अधिकार है या मैं स्वास्थ से जुड़ना चाहता हूँ और जुड़ रहा हूँ मैं बहुत जल्द ही नरंतरता से व्यायाम करता रहूंगा उम्र के साथ मेरा उत्सा और स्वास्थ बढ़ते ही जा रहा है मैं बीमारी के नहीं स्वास्थ के पक्ष में हूँ मेरे शरीर की पाचन करिया इतनी सशक्त है कि हर खाने की चीज लकड हजम पत्थर हजम जैसे हो जाती है मेरा शाररिक स्वास्थ देखकर लोग मुझसे प्रिरणा पा रहे हैं हर सांस लेने के साथ मेरा शरीर स्वास्थ बन रहा है मेरे चहरे पर स्वास्थ की चमक सत्य का तेज दिख रहा है मेरे शरीर की हर कोशिका में दिव्य उर्जा प्रवाहित हो रही है मुझे स्वास्थ के बारे में हर जानकारी मिल रही है मेरा शरीर बल्वान और मन समर्थेवान बन चुका है या बन रहा है जैसा आपका विश्वास है वैसा हो रहा है मेरा शरीर बदिल रहा है स्वास्थ हो रहा है मेरी कार्य शमता बढ़ रही है मेरा शरीर चुस्त तंदृस्त बन चुका है या बन रहा है या दोहराएं मैं इतना स्वस्त हूँ कि बिमारियां मेरे आस पास आने से भी डरती है मैं स्वस्त हूँ मैं तंदृस्ती का आनन्द ले रहा हूँ मैं चुस्त हूँ चुस्ती का आनन्द ले रहा हूँ मैं सही वक्त पर सही मात्रा में भूजन करता हूँ मेरा स्वस्त शरीर मुझे उच्चतम अभिवक्ती जैसे कि मेरी कला का प्रदर्शन करने में मदद कर रहा है मैं सदा हलका मैसूस कर रहा हूँ या कर रही हूँ शान्त शित से प्राथना करें अन्त में तपरपन करेंगे अपने अर्जित बल का लोग कल्यान के लिए हर जीव कल्यान के लिए मैं अपनी प्राथना और दिहान का बल अर्पित करता हूँ कर पया स्विकार करें इस भाव से तपरपन करें सबी दिरी दिरी आंखें खलेंगे प्राथना और मार्ग दर्शन का सभी ने लाब लिया आईए यहीं पर समाप्त करते हैं कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद करते हैं झाल झाल